जी तो गाइज आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ओपन डोर स्कॉलर्शिप के बारे में ये ओपन डोर स्कॉलर्शिप रेशियन गवर्मेंट की तरफ से अनौंस की गई है सबसे पहले इसकी अडमिशन टाइम लाइन देख लेते हैं सो बैचलर मास्टर और डाक्राम के लिए इडमिशन टाइम लाइन अलग से है और पोस्ट डॉक के लिए अलग से टाइम लाइन है इंको हम कंपेरजन में डिस्कस करेंगे अप्लाइंक डेश सब्टंबर फाइव से नुममबर 20 तक है बैचलर मस्टर और डॉक्टरल प्रोग्राम के लिए और पोस्ट डॉक के लिए अप्लाइंग देश 16 सेप्टमबर से दिसम्बर 10 तक है उसके बाद फस्टेज में एक आनलाइनी टेस्ट होगा आपका जो के जब आप अप्लाइ कर रहे होंगे साथ ही आगे टेस्ट का आपशन आएगा उसी वक्त भी आप देश सकते हैं और इसकी टाइम लाइन सेप्टमबर 5 तेल दिसम्बर 2 तक है उसके बाद पोस्ट डॉक के लिए सेप्टमबर 16 तेल दिसम्बर 25 तक नॉ मोदन 45 परसेंट गाट एक्सेप्टन्स इस टेस्ट के बाद 45 परसेंट ही इस टेस्ट मेल और बाकियों को वह रिज्एक्ट कर देंगे उसके बाद second stage में एक और टेस्ट लेंगे जो कि तीन गंटे को होगा इसकी deadline December 3 तिल January 17 में होगी मतलब इन dates के दर्मियान वो इस टेस्ट को conduct करेंगे और postdoc के लिए December 26 तिल January 29 उसके बाद third stage में interview हुआ है यह सिरफ doctoral program के लिए इदर और दूसरी तरफ सिरफ postdoc के लिए January 20 तिल February 21 तक और postdoc में January 29 तिल February 21 तक तो इसके बाद next कलते हैं भी degree program bachelor master PhD और postdoc यह सबी के लिए है open door scholarship उसके बाद scholarship की eligibility अगर देखी जाए तो applicant must apply for an eligible degree level मीन के अगर आप bachelor के लिए apply कर रहे हैं तो आपकी interclear होनी चलिए master के लिए bachelor और PhD के लिए master postdoc के लिए PhD और इन्होंने सिरफ इस scenario में mention किया हुए कि postdoc degree applicant must have obtained their PhD or doctor of science degree by the registration deadline September 16 बाकियों में इन्होंने यह चीज़ mention नहीं की हुई so PhD के students जो apply करेंगे postdoc के लिए उनकी September 16 तक degree उनके पास होनी चाहिए उसके बाद applicant must have a strong academic record all required document must be submitted proficiency in English or Russian is required इन्होंने mention किया हुआ है कि आपका यह test required नहीं है आपने test नहीं देने बट आपकी proficiency होनी जरूरी है English में या रिशियन में उसके बाद applicant must take the open door scholarship exam यह वोई exam है जो तीन घंटे का आपको होगा सो उसके बाद आपके इंटर्व्यूज होंगे उसके बाद scholarship कवर फुल ट्वीशन फीवाइवर है फार successful applicants monthly stipend will be provided यह depend करेगा युनिवर्सटी की उपर university to university vary करता है stipend इनका कम ही है बाकी fully funded में के आपको university fee नहीं पे करने पड़ेगी stipend कम होगा थोड़ा आपको मुश्कल fee manage करना पड़ेगा उदर उसके बाद scholarship are available across all academic discipline nominatory English or Russian language proficiency test is required but submitting such a test can enhance your application profile अगर आप submit करते हैं इन में से कोई test तो वो आपके लिए beneficial होगा अगर नहीं करते तो उसकी कोई problem नहीं है required नहीं है इधर उन्हें लिस्ट आफ युनिवस्टी दी होई है इसको आप देख सकते हैं तकरीबन 25 युनिवस्टी हैं higher school of economics और next slide पे भी यह इधर से आप देख सकते हैं वीडियो को रोके कौन कौन सी युनिवस्टी इसमें eligible हैं और इस next slide में मैंने 10 best universities को highlight किया है कैसे किया है चैट युबिटी से ही पूछा है कि इस list में से 10 best universities के name मुझे mention करो तो अगर आप भी देख रहे हैं अपनी university अपने program के इसाब से अगर देखनी है आपको नहीं मेर रही तो अपने program का name लिखो और नीचे यह जितने भी 24 universities इनको पेस्ट कर दो तो इस तरह आप अपना program भी easily चूंड सकते हैं चैट जी भी ने लाइफ बहुत ही असान कर दी है even in scholarship hunting में भी यह आपके लिए helpful है तो इस तरह कि आप जो गार लगाके अपनी universities ढूंड सकते हैं उसके बाद study program यह सारे study programs हैं इनको आप देख लीजिएगा so मैंने इदर mention कर दी हैं इदर stop करके आप देख सकते हैं उसके बाद required documents इसमें motivation letter copy of degree certificate ट्रांसपेट language proficiency proof English और Russian यह proof इदर सिर्फ mention उन्होंने किया हुआ है बट पहले आपको दिखा चुका हूँ कि उन्होंने mention किया हुआ है कि जरूरत नहीं है बट आपकी proficiency होनी चाहिए अगर आप इसको submit करते हैं तो best है नहीं करते तो कोई problem नहीं है आपने motivation letter यह motivation letter उन्होंने एक firm बनाया हुआ है एक उन्होंने टैप बनाई हुई है उसको आपने just fill up करना है को motivation letter खुद से लिखना नहीं उधर ही type करना है उसके बाद copy of degree certificate यह आपके पास होंगे transcript भी होगी तो उसके बाद आप apply कर सकते हैं जी तो next apply कैसे करना है है इसके लिए यह link मैं description में mention कर दूँगा और साथ ही whatsapp group का भी link mention करूँगा जो मैंने create किया हुआ है जिसमे कोई भी scholarship आती है तो उसकी update share करता रहता हूँ और साथ ही discussion group भी हमने create किया हुआ है जिसमें जतने भी scholarship hunting करने वारे students हैं वो आपस में discussion कर सकते हैं को document नहीं है तो वो आपस में share कर सकते हैं और साथ ही मेरे channel और facebook page को follow करके रखें ताकि जो भी scholarship की update आए वो आपसे मिलती रहा है मैं हमेशन वही scholarship पे focus करता हूँ जो के fee के बेगार हो या फिर उस scholarship की minimum fee हो जिसमे maximum chances हो तो लाजमी subscribe करके रखें channel को और page को follow करके रखें तो अभी चलते हैं website की तरफ देखते हैं कि website पे आपने क्या कुछ करना है जी तो गाइस जैसे ही आप link पे click करेंगे तो इस तरह का interface open हो जाएगा university की website open हो जाएगी यह नीचे sign up का link दिया हुआ है इस पे आप click करेंगे आप अपना रूल्स के बारे में जाना चाहते हैं तो इदर रूल्स पे click करके आप सारे इस scholarship के लिए रूल्स जो mention उन्हें की हुए आप देख सकते हैं जिनको मैंने short slides में cover किया है उनको आप इदर detail में देख सकते हैं जो भी एक नया प्रोग्राम एक नए stage में आप winter हो रहे होते हैं तो उस से तीन से चार दिन पहले या एक अफ़ता पहले वो उसकी detail आपके इस account पे या तो share करेंगे या आपकी email पे इन दोनों चीज़ों पर आपने active रहना है तो उसके बाद हम चलते हैं या भी home पे इदर personal account इस पे आपने click करना है तो मैंने already account बनाया हुआ था तो उसने directly मुझे sign in कर दिया आप पहले sign up करेंगे उस account को जो भी वो detail मंगेगा उसको fill up करना है then वो आपको इस page पे लेके आएगा तो अब इदर आपने अपनी profile complete करनी है इदर education documents not filled in तो इस पे आपने click करना है इदर आपने education level को सासत mention करते जाना है country mention करना है तो यह simple सी farm filling है इदर आपने अपनी degrees upload करनी है इसे save करोगे उसके बाद next next आपने करते जाना है मैं just आपको guide कर रहा हूँ यह चीज़ें आपने खुद से करनी है उसके बाद motivation letter यह आपको पहले से बता चुका हूँ कि आपने अपना motivation letter fill up करना है ना कि आपने खुद से लि किस-किस category में हैं वो भी इन्होंने इदर mention की हुई है अभी आपको पता चल जाएगा publication report at conference के बाद यह सारी चीज़ें ने ने mention की हुई है इनमें से कोई भी आपके पास achievement हो तो आप उसको mention कर सकते हैं इंट्रेंस test यह आपको पहले बताया था कि आपने first stage का test इदर ही देन हैं और जिस भी टेस्ट में आपके maximum score होगा उसको consider किया जाएगा सो इस पर आप जैसी क्लिक करेंगे आपका test start हो जाएगा then आपने यह अपने यह उनिवस्टी भी चूज़ करनी है इस पे क्लिक करेंगे तो इदर आपने अपनी five universities को चूज़ करना है प्रियॉरिटाइज करके select from one to six, six universities hosting the Olympiad in order of priority जो जैसे जैसे आपकी priority है जैसे आपने इनको select करते जाना है आपको बता चुका हूँ किस तरह आप अपने subject के related university देख सकते हैं चैट जीवीडी से भी help ले सकते हैं universities को one by one open करके उनकी भी fields देखके select कर सकते हैं उसके बाद आपने इसको save कर देना है और end पे submit का option आ जाएगा यह तो यह simple process है आप मैंने one by one filling नहीं कि यह आप खुल से कर सकते हैं बहुत ही असान process है hope so आपको understanding होगी होगी see you in next video take care Allah peace